तो नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Bestan Banks में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि आप किस प्रकार से माइनर pan card को मेजर pan card में बदल सकते हो। यानी आपने जो pan card 18 साल से कम उम्र में बनवाया था, उस pan card को आप किस प्रकार से 18 प्लस वाले pan card में कन्वर्ट कर सकते हो, जिसमें आपका फ़ोटो और सिग्नेचर भी दिखने लगेगा। तो दोस्तों, इस वीडियो में हमने उसके बारे में स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस सारा करके आपको लाइव दिखाया है। तो वीडियो में अंत तक बने रहिएगा और यदि चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। दोस्तों, सबसे पहले माइनर pan card को मेजर pan card में बदलने के लिए आपको हमारे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मिल जाएगा इस वेबसाइट का। उस लिंक पे क्लिक करके आपको इस वेबसाइट पे आ जाना है, या फिर यदि लिंक में कोई दिक्कत आ रही है तो आपको गूगल पे चले जाना है और सर्च करना है अपडेट pan card. जैसे ही आप सर्च कीजिएगा, यहाँ पर pan card का ऑफिशियल वेबसाइट खुल करके आ जाएगा, जहाँ पर ये दिखाया जाएगा W W W dot online services dot N S D L dot com और ऑनलाइन पैन एप्लीकेशन का यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। इसी वाले वेबसाइट को आपको ओपन कर लेना है। दोस्तों, जैसे ही आप इस वेबसाइट को ओपन कीजिएगा, आप, आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको, आपको pan card को एटीन प्लस वाले pan card में कन्वर्ट करने के लिए आपको सबसे पहले यहाँ पर एप्लीकेशन टाइप पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद नीचे यहाँ पर आपको चेंजेस और correction in existing PAN data यानी तीसरा वाला ऑप्शन आपको सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर आपसे एक कैटेगरी पूछा जाता है, तो सिंपली आपको कैटेगरी पे क्लिक करना है और आपको इंडिविजुअल सेलेक्ट कर लेना है। यदि आपका कोई कंपनी वगैरह है उसका pan card है तो आप वो भी सेलेक्ट कर सकते हैं, और यदि आपका इंडिविजुअल pan card है तो आपको इंडिविजुअल ही सेलेक्ट करना होगा। उसके अलावा आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपसे आपका कुछ यहाँ पर डिटेल्स मांगा जाता है। यहाँ पर सबसे पहले आपसे आपका टाइटल पूछा जाता है, तो सिंपली आपको टाइटल पे क्लिक करना है और आपका जो भी टाइटल हो आपको सेलेक्ट कर लेना है। श्री, श्रीमती, कुमारी, यहाँ पर तीन टाइटल ऑप्शन देखने को मिलते हैं। यदि आप श्रीमती हैं या फिर कुमारी है तो इसे सेलेक्ट कर सकते हैं, और यदि आप मेल है तो आपको श्री पे क्लिक करना होगा। उसके अलावा नीचे यहाँ पर आपसे आपका नाम पूछा जाता है, तो यहाँ पर ध्यान रहे कि यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन दिए जाते हैं। सबसे पहले लास्ट नेम डालने का, फिर फर्स्ट नेम डालने का और फिर मिडिल नेम डालने का। तो यहाँ पर जो है आपके नाम का सबसे पहला वाला वर्ड आपको बीच में डालना है, यहाँ पर आपको डालना है, और उसके बाद से दूसरा वाला यानी मिडिल नेम आपको यहाँ पर डालना है और सबसे लास्ट नेम यहाँ पर डालना है। यदि आपके नाम में मिडिल नेम नहीं है तो आप मिडिल नेम को छोड़ भी सकते हैं, आपको यहाँ पर लास्ट नेम की जगह पे लास्ट वाला नाम डाल देना है। तो चलिए मैं आपको फिल करके दिखा देता हूँ किस प्रकार से करना है। आपको यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होना है नाम डालने में। जैसे कि यहाँ पर मैं अपना फर्स्ट नेम बीच वाले में डाल दूंगा।
और उसके बाद मिडिल नेम इस वाले में बॉक्स में मैं फिल कर दूंगा और यहाँ पर जो है सबसे पहले वाले बॉक्स में अपना लास्ट नेम यहाँ पर फिल कर दूंगा। अब यहाँ पर नीचे आपसे आपका डेट ऑफ बर्थ पूछा जाता है, तो सिंपली यहाँ पर आपका जो भी डेट ऑफ बर्थ है फिल कर देना है। डेट ऑफ बर्थ को फिल करने के लिए इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद सबसे पहले आपको अपना ईयर सेलेक्ट कर लेना है, जिस भी साल में आपका जन्म हुआ है इस पर क्लिक करना है और आपको अपना ईयर सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपको मंथ को सेलेक्ट करना होगा। मंथ सेलेक्ट करने के लिए आपको इस पर क्लिक करना होगा और आपका जिस भी मंथ में यहाँ पर जन्म हुआ है उसे आपको सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद से यहाँ पर एक कैलेंडर आपको देखने को मिलेगा। इस कैलेंडर में आपको अपनी जन्म तिथि यहाँ पर उसका तारीख सेलेक्ट कर लेना है। तो सिंपली तारीख जैसे ही आप सेलेक्ट कीजिएगा आपका डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर फिल हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर नीचे आपसे आपका ईमेल आईडी पूछा जाता है, तो आपको यहाँ पर ईमेल आईडी फिल कर देना है। याद रहे जो भी आप ईमेल आईडी फिल कीजिएगा उसी ईमेल आईडी पे आपका pan card का यहाँ पर फोटो भेजा जाएगा। तो यहाँ पर आप वही ईमेल आईडी फिल कीजिएगा जो आपके पास में अभी फ़िलहाल मौजूद हो। ईमेल आईडी को फिल करने के बाद यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर फिल कर देना है। ध्यान रहे कि आप यहाँ पर वही मोबाइल नंबर फिल कीजिएगा जो आपने pan card बनवाते समय दिया था। मोबाइल नंबर को फिल करने के बाद यहाँ पर आपसे एक क्वेश्चन पूछा जाता है, वेदर सिटीजन ऑफ इंडिया, तो सिंपली यहाँ पर आपको यस क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपसे आपका पैन नंबर पूछा जाता है, तो आपका जो भी pan card का नंबर है उस pan card के नंबर को आपको इस वाले बॉक्स में भर देना है। तो सिंपली पैन नंबर को फिल करने के बाद यहाँ पर नीचे एक टर्म्स एंड कंडीशन का छोटा सा बॉक्स आपको देखने को मिल जाएगा। इस पर सिंपली आपको टिक कर देना है। टिक करने के बाद यहाँ पर नीचे एक कैप्चा कोड आपको देखने को मिल जाएगा। सेम टू सेम इसी कोड को आपको इस वाले बॉक्स में भर देना है। कैप्चा कोड को फिल करने के बाद यहाँ पर नीचे आपको एक सबमिट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सिंपली आपको अब सबमिट पे क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक कीजिएगा आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपको thank you कहा जाएगा और यहाँ पर आपको एक टोकन नंबर भी देखने को मिल जाएगा। तो सिंपली आपको इस वाले टोकन नंबर को लिख करके यहाँ पर रख लेना है, वो आगे आपको भविष्य में काम आएगा। उसके बाद से नीचे यहाँ पर आपको continue with PAN application form पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप continue with PAN application form पे क्लिक कीजिएगा आपके सामने कुछ इस प्रकार का यहाँ पर पेज खुल करके आएगा। अब यहाँ पर सबसे पहले आपसे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए बोला जाता है। यहाँ पर आपसे पूछा जाता है कि आप किस प्रकार से अपने डॉक्यूमेंट को वेरीफाई कराना चाहते हो। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए आपको तीन ऑप्शन यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। सबसे पहला ऑप्शन होता है submit digitally through e K Y C and e sign paperless. यहाँ पर जो है आप अपने आधार कार्ड से यदि आपका मोबाइल नंबर लिंक है तो उससे भी उससे आप ओ टी पी डाल के आप जो है तुरंत के तुरंत अपने pan card का जो डॉक्यूमेंट है उसे वेरीफाई करा के आप minor pan card को मेजर pan card में बदल सकते हो। उसके अलावा दूसरा ऑप्शन आपको देखने को यहाँ पर मिलता है submit scanned image through e sign. यहाँ पर आप जो है फोटो, डॉक्यूमेंट का फोटो यहाँ पर खींच करके उसे स्कैन करके अपलोड कर सकते हो।
और तीसरा यहाँ पर जो है आप अपने डॉक्यूमेंट को आप जो है तीसरा ऑप्शन यहाँ पर फॉरवर्ड एप्लीकेशन डॉक्यूमेंट फिजिकली, यानी फिजिकल तरीके से आप पोस्ट ऑफिस के माध्यम से भी आप इनके एड्रेस पे डॉक्यूमेंट को भेज करके वेरीफाई करा सकते हो। तो यहाँ पर तीनों ऑप्शन में आपको जो भी सूटेबल हो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। हम यहाँ पर पहले वाले ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे, क्योंकि यहाँ पर हमारा आधार कार्ड में हमारा मोबाइल नंबर लिंक है, तो हम ओटीपी डाल के तुरंत अपने डॉक्यूमेंट को वेरीफाई करवा लेंगे और तुरंत हमारा पैन कार्ड जो है माइनर से मेजर में बदल जाएगा। तो यहाँ पर अगर यदि आपको भी मैं यहाँ पर पहले वाले ऑप्शन की ही सलाह दूंगा, यदि आपका आधार कार्ड मोबाइल नंबर से लिंक है तो, नहीं तो आप दूसरे वाले ऑप्शन पर भी सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पर इसे सेलेक्ट करने के बाद आपको सिंपली नीचे आना है और नीचे आने के बाद यहाँ पर आपसे पूछा जाता है कि whether physical PAN card is required. यदि आपको फिजिकल पैन कार्ड चाहिए, यानी आपको पैन कार्ड आपके पोस्ट ऑफिस के एड्रेस पे चाहिए, तो आपको यहाँ पर यस पे क्लिक कर देना है। यदि आपको फिजिकल पैन कार्ड नहीं चाहिए तो आपको नो पे क्लिक कर देना है। दोस्तों यदि आप फिजिकल पैन कार्ड आप नहीं चाहते हो तो आपके ईमेल पे पैन कार्ड का फोटो सिर्फ और सिर्फ सेंड कर दिया जाएगा, और यदि आप फिजिकल पैन कार्ड पे यस पे क्लिक करते हो तो आपका कार्ड जो है आपके एड्रेस पे भेज दिया जाएगा। उसके बाद से यहाँ पर नीचे आपको आना है और आपका पैन कार्ड यहाँ पर ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लिया जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आपसे आपका आधार कार्ड का लास्ट चार डिजिट आपको यहाँ पर मांगा जाता है, तो आपको यहाँ पर आधार कार्ड का लास्ट चार डिजिट यहाँ पर एंटर कर देना है। यहाँ पर आधार कार्ड के लास्ट चार डिजिट को एंटर करने के बाद नीचे आपको एक टर्म्स एंड कंडीशन बताया जाता है, जिसमें यह बताया जाता है कि यहाँ पर आपके आधार कार्ड में जो भी फोटोग्राफ है वही फोटोग्राफ आपके पैन कार्ड पे छप करके आएगा। तो यहाँ पर जो है उसके लिए आपको इस पर क्लिक करना है और यस पे क्लिक कर देना है। यदि आप चाहते हो कोई दूसरा फोटो यहाँ पर आपके पैन कार्ड पे छप के आए तो यहाँ पर जो है आप आधार कार्ड से ओटीपी के माध्यम से अपने डॉक्यूमेंट को वेरीफाई नहीं करवा सकते हो, आपको जो है दूसरा मेथड यहाँ पर चुनना होगा। तो यदि आप आधार ओटीपी के थ्रू अपना डॉक्यूमेंट वेरीफाई करवा रहे हो तो यहाँ पर आपको यस पे क्लिक करना ही होगा। यहाँ पर यस पे क्लिक करने के बाद आपको सिंपली यहाँ पर नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपको कुछ भी फिल नहीं करना है, आपको सबसे नीचे आ जाना है। अब यहाँ पर आपके सामने आपका टाइटल नाम यहाँ पर देखने को मिल जाएगा, जो भी आपने फिल किया होगा। यहाँ पर नीचे आपको दिखाया जाता है कि आपके पैन कार्ड में यही वाला नाम जो है यहाँ पर प्रिंट होकर के आएगा। यदि आप चाहते हो कोई दूसरा नाम यहाँ पर आपके पैन कार्ड पे प्रिंट होकर के आए तो आप उसे भी यहाँ पर भर सकते हो। उसके अलावा नीचे यहाँ पर आपका डेट ऑफ बर्थ देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर जो है आपको आपका जेंडर सेलेक्ट करने के लिए बोला जाएगा, तो सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है और आपको अपना जेंडर मेल या फिर फीमेल जो भी है आप सेलेक्ट कर लीजिएगा। जेंडर को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे आ जाना है। नीचे यहाँ पर आपको दो ऑप्शन पर टिक यहाँ पर दिख जाएगा, यहाँ पर फोटो मिसमैच और सिग्नेचर मिसमैच। चूंकि यहाँ पर आप जो है माइनर पैन कार्ड को मेजर पैन कार्ड में बदल रहे हो, जिसमें आपका फोटो और सिग्नेचर पहले नहीं था और अब जो है आप बदलोगे उसके बाद आपका फोटो और सिग्नेचर आ जाएगा। उसी को यहाँ पर आपको टिक दिखाया जा रहा है कि आपका फोटो और सिग्नेचर यहाँ पर जो है अपडेट आपके पैन कार्ड में कर दिया जाएगा। इसके अलावा आपको किसी भी बॉक्स पर टिक नहीं करना है।
अब यहाँ पर आपको नीचे आना है। नीचे आने के बाद यहाँ पर आपसे आपका गार्जियन का डिटेल मांगा जाता है। तो यहाँ पर जो है सबसे पहले आपको आपके फादर का नाम एंटर कर देना है। फादर का नाम भी ठीक उसी प्रकार से एंटर करना है। सबसे पहला वाला नाम फादर का यहाँ पर बीच में एंटर करना है, फर्स्ट नेम, और यहाँ पर जो है मिडिल नेम आपको इस वाले बॉक्स में एंटर करना है और आपको लास्ट नेम इस वाले बॉक्स में एंटर करना है, जैसे जैसा कि आपने अपना नाम एंटर किया था। यहाँ पर फादर का नाम एंटर करने के बाद नीचे आपसे आपका मदर का नाम पूछा जाता है। तो यहाँ पर ये ऑप्शनल है, आप चाहें तो भर भी सकते हैं या फिर आप चाहें तो छोड़ भी सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर फादर्स नेम और मदर्स नेम को एंटर करने के बाद नीचे यहाँ पर पूछा जाता है parents name to be printed on PAN card. यहाँ पर आप किसका नाम अपने पैन कार्ड पे प्रिंट करवाना चाहते हो, फादर का या फिर मदर का, तो आप जिसका भी नाम यहाँ पर पैन कार्ड पे प्रिंट करवाना चाहते हो उसे आपको सेलेक्ट कर लेना है, ठीक है। अब यहाँ पर ये सारी चीज़ें करने के बाद आपको यहाँ पर नेक्स्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। आपको सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। यहाँ पर नेक्स्ट पे जैसे ही आप क्लिक कीजिएगा आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस खुल करके आ जाएगा। यहाँ पर आपसे आपका एड्रेस पूछा जाता है, लेकिन यहाँ पर आपको एड्रेस भरने की जरूरत नहीं है। ये एड्रेस आपके आधार कार्ड से ऑटोमेटिक डिटेक्ट कर लिया जाता है। अब यहाँ पर आपको नीचे दो ऑप्शन देखने को मिलते हैं। यहाँ पर आपसे पूछा जाता है कि यदि आप अपने पैन कार्ड में एड्रेस को भी अपडेट करवाना चाहते हो तो आप इस पर टिक कर सकते हो, यदि नहीं तो आप इसे छोड़ देना। उसके अलावा यदि आप अपने पैन कार्ड में मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस को भी अपडेट करवाना चाहते हो तो आपको इस पर टिक करना होगा। आप टिक कर दीजिएगा तो आपका मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस भी आपके पैन कार्ड में अपडेट हो जाएगा। उसके बाद आपको सिंपली नीचे एक कंट्री कोड का यहाँ पर ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पर आपको सिंपली सेलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको इंडिया सेलेक्ट कर लेना है। इंडिया सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आपने जो भी मोबाइल नंबर फिल किया होगा वो और आपका यहाँ पर ईमेल एड्रेस आपको देखने को मिल जाएगा। तो सिंपली इसके अलावा यहाँ पर आपको अब कुछ भी फिल करने की जरूरत नहीं है। अब यहाँ पर आपको नीचे नेक्स्ट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, सिंपली आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो नेक्स्ट पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर एक नया सा पेज आपके सामने खुल करके आएगा। यहाँ पर जो है आपसे आपके डॉक्यूमेंट का प्रूफ मांगा जाता है पैन कार्ड का। तो यहाँ पर जो है तीनों ऑप्शन में आपका आधार कार्ड ऑलरेडी सेलेक्टेड रहेगा। यहाँ पर जो है आपसे आपका पैन कार्ड का यहाँ पर प्रूफ मांगा जाएगा, तो सिंपली आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है और पहले वाले ऑप्शन यानी कॉपी ऑफ पैन कार्ड पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है और यहाँ पर डिक्लेरेशन वाले इस वाले बॉक्स में आपको अपना नाम फिल कर देना है। नाम को फिल करने के बाद सिंपली आपको यहाँ पर नीचे वाले बॉक्स पे क्लिक करना है और यहाँ पर पहले वाले ऑप्शन यानी हिमसेल्फ और हरसेल्फ पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पर नीचे आपको इस वाले बॉक्स पे क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपसे आपके डॉक्यूमेंट के बारे में पूछा जा रहा है कि आप कितने डॉक्यूमेंट दे रहे हो। तो यहाँ पर जो है आपने सिर्फ और सिर्फ एक डॉक्यूमेंट डाला है, कॉपी ऑफ पैन कार्ड, तो सिंपली यहाँ पर आपको वन टाइप कर देना है। वन लिखने के बाद यहाँ पर आपको नीचे आपसे आपका प्लेस पूछा जा रहा है कि यहाँ पर किस जगह से आप इस फॉर्म को फिल कर रहे हो। तो सिंपली यहाँ पर जो है आपको अपना यहाँ पर प्लेस टाइप कर देना है। प्लेस को टाइप करने के बाद यहाँ पर नीचे आपको एक सबमिट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सिंपली आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है।
दोस्तों जैसे ही आप सबमिट पे क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर जो है आपके सामने इस तरह का पेज आएगा। यहाँ पर सबसे पहले आपका पैन कार्ड ऑटोमेटिक डिटेक्ट हो जाएगा, इसका नंबर। यहाँ पर आपसे आपके आधार कार्ड का यहाँ पर पहला आठ अंक यहाँ पर आपसे पूछा जाता है, तो सिंपली यहाँ पर आपको अपने आधार कार्ड का पहले आठ अंक यहाँ पर आपको भर देना है। दोस्तों यहाँ पर आधार कार्ड के पहले आठ अंक को भरने के बाद यहाँ पर आपका जितना भी डिटेल अभी तक आपने यहाँ पर फॉर्म में फिल किया है वो सारा डिटेल यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर अभी आपको जितना भी डिटेल है वो सारा डिटेल यहाँ पर मिला लेना है कि आपने सही सही फिल किया है या फिर नहीं किया है। दोस्तों यहाँ पर सारा डिटेल मिलाने के बाद यहाँ पर नीचे आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेंगे। यदि आपने कुछ भी गलती फिल कर दिया है और आप उसे सुधारना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको एक एडिट का ऑप्शन देखने को मिलता है, इस पर क्लिक करके आप दोबारा से उसे सुधार सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर आपको प्रोसीड का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, तो सिंपली यहाँ पर जो है आपको प्रोसीड पे क्लिक कर देना है।
दोस्तों जैसे ही आप प्रोसीड पे क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर आपके सामने मोड ऑफ पेमेंट खुल करके आ जाएगा। यहाँ पर आपको अपने पैन कार्ड को पाने के लिए एक सौ सात रुपये का लगभग आपको यहाँ पर ऑनलाइन पेमेंट करना होगा। ऑनलाइन पेमेंट करने के लिए आप demand draft, Paytm, debit card या फिर और भी बहुत सारे यहाँ पर मेथड आपको देखने को मिल जाएंगे। आप यहाँ से ऑनलाइन पेमेंट चाहो तो कर सकते हो। सबसे पहले हम यहाँ पर ऑनलाइन पेमेंट करेंगे ताकि हमारा पैन कार्ड जो है मिल जाए। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमें एक सौ छः रुपये का यहाँ पर पेमेंट करना है ऑनलाइन। तो हमें यहाँ पर सबसे नीचे आ जाना है। यहाँ पर हमें एक टर्म्स एंड कंडीशन का बॉक्स मिलेगा, इस पर हमें सबसे पहले टिक कर देना है पेमेंट करने के लिए। टिक करने के बाद यहाँ पर नीचे आपको प्रोसीड टू पेमेंट का एक ऑप्शन दिखेगा, सिंपली आपको इसी पे क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर नीचे आपको पे कंफर्म का एक ऑप्शन दिखेगा। यहाँ पर आपका ट्रांजैक्शन आईडी भी दिख जाएगा। सिंपली आपको पे कंफर्म पे यहाँ पर नीचे क्लिक कर देना है। अब आप जिस भी मेथड से पेमेंट करना चाहते हैं, आप चाहें तो डेबिट कार्ड या फिर पेटीएम वगैरह से पेमेंट कर सकते हैं। हमने यहाँ पर अपना पेमेंट कर लिया है, आप यहाँ पर उसका स्टेटस भी देख सकते हैं। यहाँ पर स्टेटस सक्सेस दिखाया जा रहा है। इसके अलावा हमारे ट्रांजैक्शन का जो भी डिटेल है वो सारा डिटेल यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। अब हमें सिंपली नीचे कंटिन्यू के बटन पर क्लिक कर देना है। कंटिन्यू के बटन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर नीचे एक टर्म्स एंड कंडीशन का बॉक्स दिखेगा, इस पर टिक करना है और यहाँ पर हमें ऑथेंटिकेट का ऑप्शन मिलेगा, इसी पर क्लिक कर देना है। जैसे ही हम ऑथेंटिकेट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे, यहाँ पर हमें कंटिन्यू विद केवाईसी पे क्लिक कर देना है। अब आपके आधार कार्ड से जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा, सिंपली उस मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी को सेंड किया जाएगा। उस ओटीपी को सिंपली आपको इस वाले बॉक्स में एंटर कर देना है। ओटीपी को एंटर करने के बाद नीचे आपको सिंपली नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ही आप नेक्स्ट पे क्लिक कीजिएगा, यहाँ पर आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर आपका सिग्नेचर जो है, आपने जो भी आधार कार्ड में यहाँ पर अपलोड किया होगा वही सिग्नेचर आपका जो है वर्चुअली अपलोड हो जाएगा, वो पैन कार्ड पे नहीं दिखेगा। तो सिंपली यही सारी कुछ बातें बताई जा रही हैं। यहाँ पर आपको एक टर्म्स एंड कंडीशन का बॉक्स भी देखने को मिल जाएगा, उसी के लिए टर्म्स एंड कंडीशन का बॉक्स है। तो सिंपली यहाँ पर आपको इस टर्म्स एंड कंडीशन के बॉक्स पर टिक कर देना है और टिक करने के बाद यहाँ पर जो है और टिक करने के बाद यहाँ पर नीचे आपको जो है आपका आधार नंबर फिल करने के लिए बोला जा रहा है, तो यहाँ पर आपका आधार नंबर फिल कर देना है। और यहाँ पर आधार नंबर फिल करने के बाद यहाँ पर आपको बगल में एक सेंड ओटीपी का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, आपको इसी पे क्लिक कर देना है। अब आपके आधार कार्ड के जो भी मोबाइल नंबर लिंक होगा आधार कार्ड से, उस पर एक और ओटीपी सेंड किया जाएगा। उस ओटीपी को जो है आपको इस वाले बॉक्स में एंटर कर देना है। तो दोस्तों यहाँ पर जो है हमने अपना ओटीपी हमारा आ चुका है, हमने यहाँ पर एंटर भी कर दिया है। उसके बाद हमें सिंपली सबमिट पे यहाँ पर क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ही हम सबमिट पे क्लिक करेंगे, अब हमारा ये फाइनल प्रोसेस है, इसके बाद हमें कुछ भी नहीं करना है। हमारा pan card जो है आधार कार्ड से हमारा डॉक्यूमेंट ऑटोमेटिक वेरीफाई हो जाएगा। हमें अब किसी भी प्रकार का डॉक्यूमेंट यहाँ पर सेंड करने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पर जो है हमारे सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। यहाँ पर हमें नीचे एक डाउनलोड pdf का ऑप्शन दिखेगा, इसी पे हमें क्लिक करके हमें एक pdf डाउनलोड हो जाएगा। यहाँ पर जो है हमने जो भी फॉर्म फिल किया होगा वो सारी चीज़ें का डिटेल यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। आपने जिस प्रकार का भी यहाँ पर फॉर्म फिल किया होगा, जो भी डिटेल आपने फॉर्म में, यहाँ पर आपको एक पासवर्ड देखने को मिलेगा। इस पासवर्ड में आपको अपना सिंपली डेट ऑफ बर्थ डाल देना है और यहाँ पर आपको जो है सबमिट पे क्लिक कर देना है। डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद सबमिट पे क्लिक कीजिएगा तो आपका ये जो है pdf वो ओपन होकर के आ जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं हमारा pdf ओपन हो चुका है। यहाँ पर हमने जो जो डिटेल फिल किया था कंप्लीट उसका फॉर्म ये खुल करके आ जाएगा। यहाँ पर जो है आपको 24 घंटे के अंदर जो है आपका जो भी pan card है उसका एक फ़ोटोकॉपी आपके ईमेल पे भेज दिया जाएगा। इसके अलावा जो फिजिकल pan card होता है पोस्ट ऑफिस के माध्यम से आपके घर पर भी यहाँ पर सेंड कर दिया जाएगा। तो उसके लिए जो है आपको लगभग पंद्रह से पंद्रह से बीस दिनों का लगभग समय लग जाता है, लेकिन फोटोकॉपी जो है आपको तुरंत के तुरंत लगभग 24 घंटों के अंदर ही आपके ईमेल पे सेंड कर दिया जाता है, जिसको आप प्रिंट करा के पीवीसी कार्ड पे आप अपना काम भी कर सकते हो। तो तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार से आप माइनर pan card को मेजर pan card में बदल सकते हो। उम्मीद करता हूँ वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। यदि वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और इस पर कमेंट जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।